Welcome friends, पिछले ट्यूटोरियल में हमने जाना कि हम कैसे plus four small friend formula को यूज करते हैं। अब हम इस ट्यूटोरियल में प्लस थ्री के स्मॉल फ्रेंड फार्मूला को यूज करेंगे। जैसे हम यहाँ पे करना चाहते हैं जीरो प्लस थ्री, तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, यूनिट रोड पे हम देखते हैं हमारी वैल्यू सेट है जीरो, क्योंकि यहाँ पे जो लोअर बीड है अपर बीड है वो अपनी जगह से अपनी जगह पे स्टिल है, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारी वैल्यू सेट है जीरो, यहाँ से हम थ्री प्लस करने के लिए सिंपली थ्री बीट्स को मूव अप करेंगे। जैसे ही हम थ्री बीट्स को ऊपर की तरफ मूव करते हैं तो हमारे पास आंसर विजिबल है थ्री। रीसेट करते हैं हमारे जो ABACUS बोर्ड है। अब हम यहाँ पे वन प्लस थ्री करना चाहते हैं तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, वन फर्स्ट बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे। इसमें हम थ्री को प्लस करना चाहते हैं तो हम तीनों बीट्स को, जो हमारी सेकंड थर्ड, थर्ड और फोर्थ बीट है उसको हम ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास आंसर विजिबल हो जाएगा फोर, क्योंकि one plus three is equal to four. अब हम देखते हैं कि जो zero plus three, one plus three, इनको हम डायरेक्टली इनकी कैलकुलेशन, इनको सम हम परफॉर्म कर सकते हैं। अगर हमारे पास कुछ इस तरह की इक्वेशन होती है जैसे two plus three, three plus three, four plus three, तो उस टाइम पे हम small friend plus three formula use करते हैं। हम पहले भी जान चुके हैं कि जो प्लस थ्री फॉर्मूला है वो हमारे पास ये है प्लस फाइव माइनस टू। जब भी हम जैसे हम इस तरह की कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे two plus three, three plus three, तो हम यहाँ पे प्लस थ्री स्मॉल फ्रेंड का फॉर्मूला यूज करेंगे। जैसे हम यहाँ पे फर्स्टली करना चाहते हैं टू प्लस थ्री, तो हम सबसे पहले ABACUS बोर्ड को रीसेट करेंगे। यहाँ से हम टू बीट्स को ऊपर की तरफ मूव करेंगे। हम देख सकते हैं हमारे पास वैल्यू सेट हो चुकी है टू, तो हम यहाँ पे थ्री को ऐड करना चाहते हैं। आप यहाँ पे एक चीज को ध्यान रखेंगे कि हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास ओनली टू बीट्स अवेलेबल हैं, बट हम थ्री बीट्स को प्लस करना चाहते हैं, तो इस टाइम पे हम जो हमारा plus three small friend formula है उसको यूज करेंगे। हम देख सकते हैं हमारे पास जो प्लस थ्री फॉर्मूला है वो हमारे पास ये है प्लस फाइव माइनस टू। तो हम पहले भी जान चुके हैं कि जो हमारे पास फॉर्मूला होता है उसका जो कॉम्बिनेशन नंबर है टू, उसको हम यहाँ से माइनस करेंगे और फाइव को यहाँ पे प्लस करेंगे। यहाँ पे हम एक चीज का ध्यान रखेंगे कि थंब और इंडेक्स फिंगर को की हेल्प से हम इनको एक, एक, एक टाइम पे मूव करेंगे। हम यहाँ पे फंक्शन परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे टू बीट सेट की टू, अब हम प्लस थ्री करना चाहते हैं तो हम करेंगे प्लस फाइव देन माइनस टू। दोनों बीट्स को नीचे की तरफ मूव करेंगे और फाइव बीट को नीचे की तरफ मूव करेंगे, ये हो जाएगा प्लस। तो हमारे पास आंसर आ चुका है फाइव।
क्योंकि हम देखते हैं two plus three is equal to five. अब हम अगेन रीसेट करते हैं ABACUS बोर्ड को। अब सपोज हम परफॉर्म करना चाहते हैं थ्री प्लस थ्री, तो हम सबसे पहले यहाँ पे थ्री बीट्स को सेट करेंगे। थ्री बीट्स को सेट करने के लिए थ्री बीट्स को एक साथ ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे वैल्यू सेट हो चुकी है थ्री। अब हम थ्री में थ्री को प्लस करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे वही फार्मूला अगेन अप्लाई करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारी ओनली वन बीड अवेलेबल है, लेकिन हम प्लस थ्री करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे प्लस फाइव माइनस टू। हम यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखेंगे कि जो भी हम कैलकुलेशन यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं वो साथ के साथ आप अपनी किट पे भी उसकी प्रैक्टिस करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे सेट किया है थ्री, थ्री में हम थ्री को प्लस करना चाहते हैं तो हम करेंगे plus five and minus two, क्योंकि जो कॉम्बिनेशन नंबर है उसको हम बेस वैल्यू में से माइनस करते हैं, इसीलिए हमारे पास आंसर आ चुका है सिक्स, क्योंकि three plus three is equal to six. अब हम रीसेट करते हैं ABACUS बोर्ड को। अब हम नेक्स्ट करना चाहते हैं फोर प्लस थ्री, तो हम सबसे पहले यहाँ पे वैल्यू सेट करेंगे फोर। फोर सेट करने के लिए हम चारों बीट्स को एक साथ थंब की हेल्प से या इंडेक्स फिंगर से हम इसको ऊपर की तरफ मूव करेंगे। हमारे पास वैल्यू सेट हो चुकी है फोर। अब हम देख सकते हैं कि जो नीचे हमारे पास कोई भी बीड अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगेन स्मॉल फ्रेंड प्लस थ्री का फॉर्मूला यूज करेंगे, जो हमारे पास है प्लस फाइव माइनस टू। इसको करने के लिए जो फाइव वाली बीड है उसको मूव डाउन करेंगे, इसका मतलब ये है कि प्लस फाइव हो चुका है। माइनस टू करने के लिए टू बीड्स को नीचे की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास देख सकते हैं हमारे पास आंसर आ चुका है सेवन, क्योंकि four plus three is equal to seven. यहाँ पे हमने फॉर्मूला अप्लाई किया है प्लस फाइव माइनस टू, क्योंकि जो थ्री का स्मॉल फ्रेंड है वो है थ्री, इसीलिए फाइव को थ्री के साथ एक साथ हम यूज करेंगे। Thank you.